energy के फील्ड में सेल्फ इंडिपेंडेंस के लिए काफ़ी ज़रूरी है। और जब ग्रीन solar सेक्टर में आ रहा है और solar को लेके ना काफ़ी लोग डिप्रेस्ड भी हो रहे थे, लाइक कि नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में एक ऐसी खबर आपको बताऊंगा जो आप सोलर पैनल सिस्टम या रिन्यूएबल energy फील्ड में वर्क कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। और ये DIRECT FROM MINISTRY के तरफ से न्यूज़ आ रहा है और इसमें एक अपडेट भी है, तो वो भी अपडेट डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। तो सबसे पहले आप स्क्रीन पे देखिए, एक ट्वीट आया है जो MINISTRY के तरफ से आया है। और ये ट्वीट क्या आया है और इसका परिप्रेक्ष्य भी समझाऊंगा कि MINISTRY of New and Renewable Energy के तरफ से ये ट्वीट आया है कि India's economy is growing rapidly leading to an increase in demand for energy and resources. Energy use has doubled in last 20 years and is likely to grow by at least 25% by 2030. Shri Bhupendra Singh Bhalla secretary है MINISTRY of Renewable Energy के, इन्होंने बताया है। और ये जो अभी चल रहा है ना, ये न्यू दिल्ली में विज्ञान भवन में एक इंटरनेशनल हाइड्रोजन कॉन्फ्रेंस चल रहा है, GREEN HYDROGEN कॉन्फ्रेंस चल रहा है, उसमें इन्होंने अभी बताया है और ये अभी अभी आया है न्यूज। तो अब इसके मायने क्या है, इसको, इसको, इसके क्या पॉजिटिव हैं जो आप लेकर आगे बढ़ सकते हैं। तो आपको देखिए, ये एक बहुत बड़ा स्टैटिस्टिक्स है, एक डेटा है जो इसमें बताया गया है कि लास्ट ट्वेंटी इयर्स में ना डबल हुआ है energy की रिक्वायरमेंट। जी हाँ, लास्ट ट्वेंटी इयर्स में डबल हुआ है। और जब डबल हुआ है तो वहाँ पे आप देखिए क्या पहले से पहले से क्या सोर्स था अपने पास, फॉसिल फ्यूल था, और फॉसिल फ्यूल के कॉन्सिक्वेंस आपको पता है, पॉल्यूशन एंड ग्लोबल वार्मिंग, ये कॉन्सिक्वेंस है। तो यहाँ पे इन्होंने जोर डाल के किया है कि आने वाले समय में जो 25% बढ़ेगा या इवन कि आ, मुझे तो लगता है कि 2047 के आसपास ना ये और डबल हो जाएगा, क्योंकि जिस हिसाब से डिमांड बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पे ना रिन्यूएबल energy का रोल काफ़ी अहम होने वाला है। जब अहम होने वाला है तो इस फील्ड में जो कोई काम करना चाहते हैं, जो कोई बिजनेस करना चाहते हैं, उनके लिए चांदी ही चांदी होने वाली है। जी हाँ, चांदी ही चांदी होने वाली है। अब ये जो हाइड्रोजन कॉन्फ्रेंस चल रहा है, इंटरनेशनल हाइड्रोजन कॉन्फ्रेंस चल रहा है विज्ञान भवन में, अब इसके क्या मायने हैं तो आपको बताना चाहूँगा कि हाइड्रोजन गैस जो है एक तरह से सेल्फ इंडिपेंडेंस के लिए, यानी energy के फील्ड में सेल्फ इंडिपेंडेंस के लिए काफ़ी ज़रूरी है। और जब GREEN HYDROGEN की बात की जाएगी तो वहाँ solar बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। जी हाँ, solar बाय डिफ़ॉल्ट इसलिए आ जाएगा कि ग्रीन energy के थ्रू यदि हम हाइड्रोजन को हार्नेस करते हैं तो वहाँ solar ही एक अच्छा विकल्प है। solar के अलावा कोई और विकल्प नहीं है। आने वाले समय में आप देखेंगे कि हाइड्रोजन solar पैनल भी आ रहा है। तो हम सब के लिए ये जो खबर है ना, ये जो MINISTRY से एक खबर आ रही है, ये बहुत ही पॉजिटिव खबर है। और आने वाले समय में आप इसका, इस अपॉर्चुनिटी को किस तरह से ग्रैब कर सकते हैं, इसका प्लानिंग अभी से स्टार्ट कर दें। जी हाँ, इसका प्लानिंग अभी से स्टार्ट कर दें, क्योंकि हाइड्रोजन एक नया वर्टिकल खोलने वाला है पूरा ही ग्रीन energy के फील्ड में। तो इसके लिए आप पहले से तैयारी कर सकते हैं। इसमें क्या कर सकते हैं, एक अच्छा निश को सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको अपने बिजनेस में इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो यही एक अच्छा आइडिया होगा जो आप आगे चल के अपने बिजनेस के एक्सपेंशन में लगा सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा अपडेट है जो कि हमारे इस फील्ड में आ रहा है, हमारे इस solar सेक्टर में आ रहा है। और solar को लेके ना काफ़ी लोग डिप्रेस्ड भी हो रहे थे, लाइक कि solar में जिस तरह से subsidy और उसके बाद प्रोसेस है, लाइक ढाई लाख का आपको बैंक गारंटी देना होता है, तो ये सब देख कर ना थोड़े बहुत लोग डिप्रेस्ड हो रहे थे। तो उस उनके लिए ये बताना चाहूँगा कि आप यदि वो इन्वेस्टमेंट नहीं भी करना चाहते हैं, लेकिन अभी के समय में यदि हाइड्रोजन गैस को लेके कुछ आपका आइडिया है, वहाँ पे कुछ करना चाहते हैं, तो ये सबसे सही समय है। और ये मेरी MINISTRY, मैं नहीं बोल रहा हूँ, डायरेक्ट MINISTRY से आप देख सकते हैं कि इस तरह की न्यूज़ आ रही है। इसी को देखते हुए हमने भी एक वेबिनार शेड्यूल किया है जो कि 16 जुलाई को आने वाला है। जी हाँ, 16 जुलाई को एक वेबिनार आने वाला है जिसमें मैं किस तरह से इस अपॉर्चुनिटी को, solar और हाइड्रोजन में जो अपॉर्चुनिटी है, इसको ग्रैब अपने बिजनेस को बहुत ही ऊंचाइयों पे ले जा सकते हैं, अपने बिजनेस को एक नया वर्टिकल दे सकते हैं जहां पे रेवेन्यू ही रेवेन्यू जनरेट होगा। तो इस वेबिनार में आप रजिस्टर्ड करें अपने आप को, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो आने वाले 16 जुलाई को ये वेबिनार है और इसके लिए रजिस्ट्रेशन करके आप अपना सीट बुक कर सकते हैं। तो चलिए, ये खबर आपको हाइड्रोजन से रिलेटेड किस तरह का लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट को देखते रहने के लिए, चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।